नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Healthy Indian Kitchen में। आज आपके साथ शेयर कर रहे हैं एक ऐसी नमकीन की रेसिपी जिसे आप एक बार बना लेंगे तो नौ दिन तक नवरात्रों के व्रत में आराम से खा सकते हैं। और अगर आपको जो है कुछ चटपटा खाने का मन करता है, चाहे नवरात्रे हों या ना हो, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमें कुछ नमकीन खाने का मन करता है, लेकिन अगर नमकीन हेल्दी हो तो और भी अच्छी बात है। तो आज की जो ये नमकीन बनेगी वो बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स और इसी के साथ साबूदाने से मिलकर हम बनाएंगे, तो जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। वीडियो अगर आपको अपने काम का लगे, पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रेड बटन को दबा के सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह की टेस्टी, ईजी और हेल्दी रेसिपीज़ हम हमेशा आपके साथ शेयर करते रहते हैं। तो चलिए आज की इस रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। साबूदाना की मिक्स नमकीन बनाने के लिए यहाँ पर आपको चाहिए मोटा वाला साबूदाना। ये बहुत आसानी से ग्रोसरी स्टोर पर आपको मिल जाएगा, अगर नहीं मिलता तो आप ऑनलाइन परचेस भी कर सकते हैं। साबूदाना जो है दो तीन तरह का होता है, यानी कि एक मीडियम साइज़ में आता है, एक बहुत छोटा आता है और एक होता है बड़े साइज़ का। तो आपको चाहिए ये बड़े साइज़ वाला नमकीन बनाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने लिया है ढाई सौ ग्राम, क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसी के साथ मैंने कुछ और ड्राई फ्रूट्स भी लिए हैं। तो यहाँ मैंने लिया है एक कटोरी भर के मखाना। मैं इसी कटोरी से नाप कर दूसरी कटोरी भी मखाना लूँगी, तो आप क्वांटिटी अपने हिसाब से रख सकते हैं जितना आपको चाहिए। यहाँ पर मैंने थोड़े से लिए हैं काजू, इनको मैं दो पीसीस में काट लूँगी इस तरीके से। इससे क्या होगा कि इन्हें हमें तलने में आसानी होगी और ये जो है बहुत ही अच्छे लगेंगे देखने में भी। तो मैं इन्हें दो पीसीस में इस तरीके से कर रही हूँ। इसी तरीके से मैंने बादाम को भी कट कर लिया है। अगर आपको ड्राई फ्रूट्स इनमें से कोई सा भी नहीं पसंद है तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पर मैंने ली है एक कटोरी भर के आलू की भुजिया। इसे बनाने का तरीका मैं पहले ही चैनल पर आप लोग के साथ शेयर कर चुकी हूँ। वीडियो का लिंक आपको मिलेगा आई बटन पर और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। इसकी शेप जो है उस भुजिया से थोड़ी सी अलग है, तो शेप आप अपनी पसंद के हिसाब से कैसी भी रख सकते हैं, जैसी आपको अच्छी लगती है। तो यहाँ पर ये जो मैंने ली है ये हल्की सी फ्रेंच फ्राइज जैसी जो होती है उस तरीके की शेप में बनाया है। तो यहाँ पर और भी चीज़ें हम यूज़ करेंगे, मैं धीरे धीरे आप लोगों के साथ उसको शेयर करूँगी। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिया है कुछ कड़ी पत्ता, अगर आपके पास फ्रेश है तो फ्रेश यूज़ करें, नहीं तो आप सूखा भी यूज़ कर सकते हैं। दो तीन हरी मिर्ची को कुछ इस तरीके के पीसेस में मैंने कट कर लिया है। अगर आपको जो है हरी मिर्च नहीं अच्छी लगती है या नहीं डालना चाहते तो आप स्किप कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने तेल गरम किया है मूंगफली का। अगर आपको जो है यहाँ पर जो भी व्रत में आप खा सकते हैं वो तेल आप यहाँ पर ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद है। अगर घी लेना चाहें तो घी भी ले सकते हैं। बस ध्यान रखना है कि एकदम हाई टेम्परेचर पर आपने जो है इन्हें तलना है, नहीं तो ये अच्छे से फूलते नहीं हैं।
तो सबसे पहले हमने साबूदाना को डाल दिया है, एक ही मुट्ठी मैंने डाला है और अच्छे से मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम इन्हें गोल्डन कलर आने तक भून लेंगे। कई बार ये बहुत ज़्यादा तड़कते हैं तो इस समय आपको एक बात का ध्यान रखना होता है कि अगर आपको लगता है बहुत ज़्यादा तड़क रहे हैं तो आप ये जो कढ़ाई है इसका कोई ढक्कन या प्लेट ले लीजिए और अपनी साइड से उसको खड़ा कर लीजिए। और आप चाहें तो कढ़ाई को भी ढक्कन से कवर करके छोड़ सकते हैं कुछ समय के लिए, ताकि जब ये अच्छे से फूल जाए उसके बाद आप ढक्कन को हटा दीजिए। तो इससे आप जलेंगे नहीं। तो थोड़ी सी सावधानी आपने ज़रूर रखनी है इसको तलते समय, क्योंकि ये थोड़ा सा जब फूलता है ना तो चटकता है। तो ये अच्छे से कलर आ गया है। जब तक गोल्डन ब्राउन कलर ना आए तब तक जो है आपने अच्छे से तलना है। मैंने यहाँ पर एक टिश्यू पेपर पर इनको निकाल लिया है। अब दूसरा बैच भी मैंने डाल दिया है, इसे भी अच्छे से तल लेंगे। तो ये देखिए मैंने सारे साबूदाना तलकर तैयार कर लिए हैं, इन्हें एक साइड रख देंगे। और अब यहाँ पर मैंने लिया है मूंगफली को। यहाँ पर मैंने एक कप मूंगफली ली है जिसे अच्छे से भून लिया है। जब तक ये चटकने न लग जाए तब तक आपने तल लेना है और जैसे ही चटकने लग जाए इसे झाड़कर अलग कर देंगे। अब हम मखाना को भी इसी तरीके से तल लेंगे और इन्हें भी जैसे ही ये क्रिस्पी हो जाए आप फोड़ कर देख लीजिए हाथ से, अगर आपको लगता है कि क्रिस्पी हो गए हैं तो आप इन्हें बाहर निकाल लें। इसी तरीके से बादाम और काजू को भी आप तल लेंगे। इसी के साथ हमने कड़ी पत्ता को भी अच्छे से तल लिया है। इसी के साथ तल लेंगे हम हरी मिर्च को। अब हरी मिर्च को निकालने का वीडियो मैं आपके साथ शूट नहीं कर पाई क्योंकि मैं फ़ोन से शूट करती हूँ तो मेरा फ़ोन काफ़ी गर्म हो गया था, तो उसने कैमरा ठीक से काम नहीं कर रहा था, तो इसलिए मिर्ची को भी मैंने अच्छे से तल लिया है। कड़ी पत्ते में और मिर्ची में बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए, नहीं तो नमकीन आपकी ख़राब हो जाती है। अब यहाँ पर मैंने एक बड़ी सी प्लेट ली है और इसमें डालेंगे हम तले हुए साबूदाना, मखाना, मूँगफली और इसी के साथ काजू और बादाम। ये सारी चीज़ें आपने एक एक करके इसमें मिक्स कर देनी है। यहाँ पर हम कुछ और मसाले भी ऐड करेंगे, तो कड़ी पत्ता और हरी मिर्च को भी इसमें डाल देंगे। अब यहाँ पर डालना है अपने स्वाद अनुसार आपने सेंधा नमक। अगर आपको ये मीठा बनाना है तो सेंधा नमक डालें, अगर आपको ये नमका बनाना है तो आप यहाँ पर मीठे में मिश्री पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और इसी के साथ डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालूंगी और एक चौथाई चम्मच ही मैं डालूंगी अमचूर पाउडर। अच्छे से मिक्स कर देंगे बढ़िया तरीके से। अच्छे से मिक्स करने के बाद आपका नमकीन बनकर तैयार हो गया है। आप इसे बिल्कुल ठंडा होने के बाद किसी एयर टाइट कंटेनर में भर के रख दीजिएगा, ये बहुत दिन तक ख़राब नहीं होता है। और अब मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए कुछ इस तरीके का हमारा नमकीन बनकर तैयार हुआ है। कैमरे की क्वालिटी अभी अच्छी नहीं आ रही क्योंकि फ़ोन से शूट कर रही हूँ और ये काफ़ी गर्म हो गया है, तो मैं थोड़ी देर के बाद इसको शूट करती हूँ। ये प्लेट पूरी फिल कर देंगे। तो ये देखिए मैंने कुछ टाइम के बाद अपने फ़ोन से शूट किया है। अब जो है पिक्चर काफ़ी क्लियर है, कैमरा अच्छे से काम कर रहा है। तो ये डिस्टर्बेंस जो आपको हुई उसके लिए I am sorry, क्योंकि मेरे पास जो है फ़ोन ही है, मैं इसी से शूट करती हूँ। तो ये देखिए कितनी बढ़िया नमकीन बनकर तैयार हो गई है, बहुत ही लाजवाब लगती है। आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के रखेंगे तो महीनों तक भी ये ख़राब नहीं होती है। बस आपने ध्यान रखना है कि कड़ी पत्ता और जो हरी मिर्च आपने डाली है उसे अच्छे से तलें, उसमें बिल्कुल भी नमी नहीं होनी चाहिए। इसी के साथ साबूदाना को भी काफ़ी अच्छे से तलें।
क्योंकि कई बार साबूदाना अंदर से कच्चा रह जाता है तो फिर खाने में नमकीन अच्छी नहीं लगती है। तो इसलिए इसको भी अच्छे से तलें मीडियम टू हाई फ्लेम पर, ताकि ये अंदर तक अच्छे से पक जाए। तो ये लीजिए, आपका लाजवाब नमकीन बनकर तैयार है। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह की टेस्टी, इजी और हेल्दी रेसिपीज़ हम हमेशा आपके साथ शेयर करते रहते हैं। फिर मिलेंगे किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.